आरजीकर मेडिकल कॉलेज, जिस अस्पताल में एक लेडी डॉक्टर की हत्या कर दी जाती है, उस अस्पताल की जब हम पर्दे खोल रहे थे, इतिहास खंगाल रहे थे, तो पता लगा कि आरजी मेडिकल कॉलेज एक अपने आप में जो दुनिया के लिए अस्पताल है, उस अस्पताल के पर्दे के पीछे या कहें बिल्डिंग के अंदर पूरा एक रैकेट चलता है। कैसा रैकेट चलता है? छोटी सी आपको छोटी सी बहुत मैं छोटी सी कहानी बता देता हूं। एक लाश को लाया जाता है, लाश को लाकर उसके साथ पोर्नोग्राफी वीडियोस बनाए जाते हैं और उसके चेहरे को कट पेस्ट करके या एडिटिंग करके किसी जिंदा लड़की की तस्वीर उसके साथ लगा दी जाती है और ये दिखाने की कोशिश होती है कि इसके साथ पोर्नोग्राफी या कहें ब्लू फिल्म शूट किया गया है। इस कदर कहानी निकलकर बाहर आ रही। क्या है पूरी कहानी जानेंगे। जब आप कल रात को सो रहे होंगे, जब आप अपनी गहरी नींद में होंगे, तब हम जाग रहे थे और हमारे पास कई तरह से फुटेज सामने आ रहे थे। ट्रक भर भर के गुंडे भेजे गए थे आरजी कर मेडिकल कॉलेज में। क्यों? तोड़फोड़ मचाने के लिए इमरजेंसी वार्ड को तोड़ दिया गया, दवाइयों को लूट लिया गया, डॉक्टर दहशत के मारे बिल्डिंग पर खड़े हो गए और वीडियो बनाने के अलावा उनके पास कोई और चारा नहीं था। और जब से ये केस CBI के हाथ में गया है, तब से ये जो उपद्रवी हैं ये कुछ ज़्यादा ही एक्टिव हो गए हैं। शा-, शायद ये किसी को बचाने की कोशिश कर रहे हैं और बचाने की कोशिश में, और इनका जो, जो भीड़ आई थी उनका कहना था कि हम डॉक्टर को इंसाफ दिलवा रहे हैं। अब ऐसे में हमारे पास कई तस्वीरें आई। मैं आपको कोशिश करूंगा कि आपको एक तस्वीर दिखाने की कोशिश करूं। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, जो भीड़ आई थी, भीड़ आपको पहले दिखा देता हूं कि अस्पताल के अंदर कितनी भीड़ आई थी। ये जो आप भीड़ देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, ये उस भीड़ की मैं छोटा सा अंश है जो आई थी उस अस्पताल के अंदर। लेकिन खैर, भीड़ कैसे आई उसके बारे में बात करेंगे, भीड़ को किसने आने दिया और कोलकाता पुलिस कहाँ गायब हो जाती है, इतनी बड़ी वारदात हुई है उस अस्पताल के अंदर, लेकिन कोलकाता पुलिस का अता पता नहीं था। बाद में पता चलता है कि कोलकाता पुलिस लाठीचार्ज जरूर करती है, लेकिन हमारा फोकस था उस भीड़ के कुछ बदमाशों पर। ये जो आप फोटो या वीडियो अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर को जो कुछ लड़के हैं वो दीवार फांदने की कोशिश कर रहे हैं। दीवार की दूसरी ओर क्या है? दीवार की दूसरी ओर है एक ल-, महिलाओं का हॉस्टल है या कहें गर्ल्स हॉस्टल है, जो उस अस्पताल में काम करती हैं। अब बंगाल में इतनी बड़ी वारदात हुई है, एक लेडी डॉक्टर की बड़ी बेरहमी से रेप करने के बाद हत्या कर दी गई है। भीड़ को देखिए, भीड़ बड़ी आसानी से अस्पताल के अंदर आती है, तोड़फोड़ मचाती है और वहां से निकल जाती है। अब इस पूरे मामले में भीड़ कहां से आई तो बात करेंगे, बात करेंगे इस डिकोडिंग क्राइम के अंदर, लेकिन बात करेंगे प्रिंसिपल साहब की। प्रिंसिपल साहब पर बहुत ज़्यादा उंगलियां उठ रही हैं और जब इसके बारे में हम खंगाल रहे थे तो हमें बहुत सारी अजीब चीज़ें, अजीब इसलिए क्योंकि हमें सुनकर शौक लगा कि क्या एक प्रिंसिपल जो एक न्यायमूर्ति की तरह होता है किसी भी, अ, संगठन का या कि उस अस्पताल का, उसके खिलाफ अगर ऐसी आवाजें उठ रही हैं तो बात करना बेहद जरूरी है। प्रिंसिपल जो वहाँ का है उस अस्पताल का, उसके बारे में क्या चीजें हमारे पास, उसके बारे में बताएंगे और बात करेंगे कि CBI की हाथ में जैसी केस गया, कोलकाता पुलिस कमिश्नर टेंशन में है, गुस्से में है और गुस्से में बहुत कुछ बोल गए। क्या बोल गए उसके बारे में बात करेंगे और CBI कैसे कोलकाता पुलिस से इस केस को छीन कर क्या काम करने वाले और ऐसा क्या वो अनोखा काम उन्होंने अब तक कर दिया है जो कोलकाता पुलिस नहीं कर पाया और जिसकी वजह से कोलकाता पुलिस कमिश्नर गुस्से में हैं। क्यों गुस्से में हैं, बात करेंगे आज डिकोडिंग क्राइम में।
जो Kolkata murdercase है वो दिन ब दिन उलझता जा रहा है, लेकिन सवाल अब भी बरकरार है कि आखिर वो कौन शख्स है या वो कौन ऐसा बड़ा पैसे वाला आदमी है जो इस केस को दबाना चाहता है, जिसकी वजह से आधी रात जो उपद्रवी हैं वो मौजूद हो जाते हैं, हॉस्टल पर पहुंच जाते हैं, हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं, वहां पर आधी रात में तोड़फोड़ की जाती है। और यहाँ तक कि कल तक तो हमने आपको बताया था किस तरीके से सबूत मिटाने के लिए जो सेमिनार हॉल है जहां पर वारदात हुई उसके सामने जो चेस्ट मेडिसिन डिपार्टमेंट है वहां पर रिनोवेशन का काम कराया गया, लेकिन आधी रात को जो उपद्रवी पहुंचे उन्होंने तो सेमिनार रूम में ही तोड़फोड़ करनी शुरू कर दी। या आप यूं समझिए कि इस तरह से अगर अचानक कुछ लोग ट्रक भरकर आते हैं, भीड़ इकट्ठा होती है और अस्पताल में घुस जाते हैं और साथ ही साथ जहां पर वारदात हुई है, जो क्राइम सीन है, उस पर तोड़फोड़ करते हैं, तो ये कितनी बड़ी बात है अपने आप में। पुलिस क्या कर रही है, हॉस्पिटल का प्रशासन क्या कर रहा है, उन लोगों ने उन्हें रोका क्यों नहीं, क्या किसी का लिंक है इस पूरे मैटर में? कोई चाह रहा है कि सबूत सारे मिटा दिए जाएं, कोई चाह रहा है कि जो केस है ये पूरा खुलकर सामने ना आए, क्योंकि जो प्रिंसिपल सर हैं, जो इस कॉलेज को के डीन हैं, उनके बारे में भी कई तरीके की बातें सामने आ रही हैं। और तो और जब प्रिंसिपल साहब से हमारे रिपोर्टर ने सवाल किया, उनसे बात करने की कोशिश की, तो एक बार आप एक झलकी देखिए कि उन्होंने क्या किया। तो प्रिंसिपल ने इस पूरी चीज़ पर कोई रिएक्शन ही नहीं दिया। वो एक तरीके से आप यूँ कह सकते हैं कि उन्होंने थोड़ा सा देखा, अपना मुंह बनाया और वो गाड़ी में बैठकर निकल गए। और इसी पूरे मामले में जब हमने पूरी पड़ताल की, क्राइम तक के रिपोर्टर्स ने पड़ताल की, हर एक रिपोर्टर अलग-अलग जगह पर गया, जानने की कोशिश की, तो हमें एक एक्स जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट है उस आरजी मेडिकल कॉलेज के, आरजीकर मेडिकल कॉलेज के अख्तर अली, उन्होंने भी कई सारी चीज़ें बताई। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि जो डीन है इस वक्त, जो मौजूदा डीन है उस आरजीकर मेडिकल कॉलेज के, वो पॉलिटिकल रसूख रखते हैं, उनका पॉलिटिकल एक नाता है और जो पॉलिटिक्स है वो उन पर एक तरीके से पॉलिटिक्स का हाथ है और इसी वजह से वो बचे हुए हैं। और साथ ही उन्होंने कई तरीके के आरोप भी लगाए। क्या आरोप लगाए, एक बार आप उन्हें भी सुन लीजिए।
वो बहुत ही करप्टेड आदमी है। वो आरजीकर मेडिकल कॉलेज में स्टूडेंट लोगों को फेल कराना, टेंडर ऑर्डर दे करके 20 परसेंट कमीशन लेना और ये हॉस्टल वगैरह अलॉटमेंट में पैसा लेना और स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, मतलब आरजीकर में जो भी काम होता था, पोस्टिंग हो, ट्रांसफ़र हो, हाउस स्टाफशिप हो, सब जगह वो पैसा खाते थे। सिर्फ यही नहीं, गेस्ट हाउस में जूनियर जो स्टूडेंट है उन लोगों को बैठ करके शराब वगैरह पिलाते थे और उन स्टूडेंट लोगों से आंदोलन भी करवाते थे। मतलब एक माफिया राजा बोल सकते हैं। मैंने अपने पूरे कैरियर में इतना गंदा इंसान नहीं देखा।
तो सुना आपने अख्तर अली किस तरीके से बता रहे हैं कि इस कॉलेज के अंदर कैसे पैसे लेकर सीट दी जाती है, डिपार्टमेंट चुने जाते हैं और भी बहुत सारी जो धांधलेगर्दी हैं वो होती हैं पैसों के बेसिस पे। लेकिन इस वक्त हमने कई सारे सवाल उठाए थे पुलिस को लेकर कि पुलिस ने किस तरीके से उस मौत को सामान्य बता दिया, पहले ठीक से इन्वेस्टिगेशन नहीं की, हालांकि बाद में पुलिस एक्टिव हुई, अपराधी को पकड़ा, लेकिन अभी भी तमाम तरीके के सवाल मौजूद हैं इस केस में। लेकिन ये पहली बार नहीं है जब पुलिस वालों पर कोई सवाल उठा हो, इससे पहले भी कोलकाता पुलिस पर सवाल उठ चुके हैं और सेम उसी अस्पताल को लेकर यानी आरजीकर मेडिकल कॉलेज को ही लेकर एक केस मैं आपको बताती हूँ जिसे जानने के बाद शायद बहुत सारे लोग हैं जो शौक में आ जाएंगे, जिन्हें सच में ऐसा लगेगा कि ये किस तरीके की चीज़ें एक अस्पताल के अंदर हो सकती हैं और अगर इसमें कोई सच्चाई है, अगर ये सारी चीज़ें उस वक्त हुई तो क्या हुआ इस पर, पुलिस ने ऐसा रिएक्ट क्यों किया। तो देखिए, साल 2001 की बात है, सौमित्र विश्वास नाम का एक लड़का था कोलकाता का ही, उसकी लाश मिलती है। कहाँ पर मिलती है? जो आरजीकर मेडिकल कॉलेज है उसी के हॉस्टल में मिलती है। वहाँ पर कई सारे हॉस्टल हैं, लड़कों और लड़कियों के अलग-अलग हॉस्टल भी हैं। तो उसी के हॉस्टल में जो सौमित्रा विश्वास है उसकी लाश मिलती है। एक पंखा होता है और वहाँ पर उसकी लाश मिलती है, वो लटकी होती है। अब जब पुलिस वाले वहाँ पहुँचते हैं, जब स्टूडेंट उसे देखते हैं, पुलिस वाले आते हैं, तो पुलिस वाले जब उस पहली बॉडी को उतारते हैं तो सीधे वो यही बोलते हैं कि देखिए ये तो एक सामान्य मौत है, लड़के ने खुद ही मौत का रास्ता चुना है। पुलिस वालों ने ये चीज़ कह दी थी। अब कोर्ट में केस जाता है, बाकी चीज़ें होती हैं, जो पेरेंट्स हैं वो परेशान होते हैं, वो बोलते हैं हमारा बेटा ऐसा कर ही नहीं सकता, एक होनहार बच्चा था। उसकी माँ बोलती हैं, जो बच्चे की माँ थी सौमित्रा विश्वास की, वो बोलती हैं कि जो मेरा बेटा है उसने मुझे कॉल किया था और उसने मुझे दो दिन बाद आने की बात कही थी। उसने कहा था माँ हमारे एग्ज़ाम हो गए हैं, सब कुछ ठीक है, मैं दो दिन बाद घर आ जाऊँगा। अचानक वो ऐसा नहीं कर सकता। लेकिन पुलिस ने, जो कोलकाता पुलिस है उस वक्त उन्होंने कहा कि ये अफेयर में फेलियर है, यानी ये प्यार करता होगा किसी से, इसको धोखा मिला या इसकी चीज़ें ठीक नहीं रही और इसने ऐसा कदम उठा लिया, मौत का रास्ता चुन लिया। लेकिन जो माँ थी वो डटी हुई थी, उन्होंने कहा नहीं मैं मान, मान ही नहीं सकती, मेरे बेटे के साथ कुछ गलत हुआ है और ये मर्डर है। और इसके बाद जब इन्वेस्टिगेशन हुई, जब कोर्ट में बोला गया, चीज़ें दोबारा रीओपन हुई और फिर जब पूरा मामला खुला तो इस अस्पताल के बारे में एक अलग ही सच सामने आया। दरअसल इस पूरे केस में जो कोलकाता पुलिस है उस वक्त अरुमिता दास नाम की एक लड़की को अरेस्ट करती हैं जो आरजी आरजीकर मेडिकल कॉलेज में ही पढ़ती थी। उनको अरेस्ट करती हैं, उनसे कई सारी चीज़ें पूछती हैं और उस वक्त जब लड़की अरेस्ट होती है, जो स्टूडेंट्स थे कॉलेज के वो भी प्रोटेस्ट पर आते हैं क्योंकि सौमित्रा विश्वास का एक तरीके से मर्डर हो गया था, ये चीज़ जब सामने आई तब जो स्टूडेंट है वो बाहर आते हैं और बहुत ही अलग तरीके की कहानी सामने रखते हैं। और हमने जब इस पूरी खबर की पड़ताल की तो हमने टीएनएन की एक रिपोर्ट देखी जिसमें इन सब चीज़ों का दावा किया गया है। उन लोगों ने ग्राउंड रिपोर्ट भी की थी उस कॉलेज में जाकर और उसमें हॉस्टल में जाकर उन्होंने बहुत सारी चीज़ें देखी थी। तो टीएनएन की जो रिपोर्ट है उसमें ये सारी चीज़ों का दावा किया गया है। तो दरअसल जब इस पूरे केस में प्रोटेस्ट हुआ, बच्चे सामने आए, स्टूडेंट सामने आए, तब जो मीडिया कर्मी वहाँ पहुँचे तो कई सारी चीज़ें अखबारों में आई, मीडिया में आई, तो पता चला कि जो ये अस्पताल है, जो आरजीकर मेडिकल कॉलेज है, इसके अंदर प्रोस्टिट्यूशन का रैकेट चलता है। औरतों को लेकर डील होती है, पैसे में लड़कियां बेची जाती हैं, कुछ पोर्नोग्राफी का काम होता है, पॉर्न फिल्म्स आप समझ लीजिए, ब्लू फिल्म्स बनाने का काम किया जाता है। वो कैसे? तो दरअसल जो कुछ स्टूडेंट हैं वो इसमें शामिल हैं, कुछ डॉक्टर हैं वो शामिल हैं और पॉलिटिकल लीडर, कोई पॉलिटिकल लीडर भी इसमें मिला हुआ है जिसकी शय में सारा काम होता है। अब जब अरुमिता दास, जो सुमित्रा दास की दोस्त थी, क्लासमेट थी, जब वो अरेस्ट हो जाती हैं, उनसे भी पूछताछ होती है तो वो भी कई तरीके की चीज़ें बताती हैं। वो भी हम आगे आपको बताएंगे कि वो पुलिस को क्या बताती हैं। लेकिन जब और इन्वेस्टिगेशन होता है तब बच्चे सड़कों पर आ जाते हैं और उनका कहना है कि जो सौमित्रा विश्वास है उसने इनके खिलाफ आवाज़ उठाई, इसीलिए उसका कत्ल किया गया। और तहकीकात होने पर जो टीएनएन के रिपोर्टर्स हैं, जब उनने भी बाकी सब चीज़ें पूछी तो सामने आता है कि यहाँ पर जो अस्पताल है वो वीकेंड पर लड़कियों को बुलाता है। कहाँ से बुलाता है? सेक्स वर्कर्स का इंतज़ाम किया जाता है उस हॉस्टल के अंदर। जो आरजीकर मेडिकल कॉलेज के जो हॉस्टल्स हैं उनमें से एक हॉस्टल है, उसमें एक बाकायदा रूम बना हुआ है। रूम के अंदर ट्राइपॉड रखा है, टेबल पड़ा हुआ है, रिफ्लेक्टर्स रखे हैं, लाइटें लगी हुई हैं। और वीकेंड के दिन जब बच्चे बाहर होते हैं या बहुत सारे लोग छुट्टी पर चले जाते हैं या जो बच्चे उसमें इन्वॉल्व हैं उनका तो हाथ है ही, तब सेक्स वर्कर्स को बुलाया जाता है, पॉर्न पिक्चर्स शूट की जाती हैं, न्यूड बॉडीज़ को शूट किया जाता है। और कई बार तो ऐसा होता है जब लड़कियां नहीं मिलती इन्हें, सेक्स वर्कर्स नहीं मिलती, तो आरजीकर मेडिकल कॉलेज से डेड बॉडी लाई जाती है जिनका डाइसेक्शन नहीं किया जाता, मतलब जिनकी चीरफाड़ नहीं होती, पोस्टमार्टम नहीं होता, जो बॉडी एकदम सही सलामत होती है तब तक उनको भी लाया जाता है, उनकी भी न्यूड बॉडी शूट की जाती है, पूरा रिकॉर्डिंग की जाती है और उसके बाद उन्हें मॉर्फ किया जाता है। मॉर्फ, जैसे आज एआई आ गया है, आजकल बहुत ज़्यादा हाईटेक हो गया, आप पहचान ही नहीं पाएंगे, लेकिन पहले भी ऐसे मॉर्फ की जाते थे, जो शक्लें हैं वो चेंज कर दी जाती थी, एक नीचे न्यूड बॉडी है उसके ऊपर किसी और की शक्ल लगा दी गई, तो ठीक इस तरीके से ही काम होता था।
जो कॉलेज के बच्चे हैं उन्होंने कई बार इस पर बोलने की कोशिश की, लेकिन उनको चुप करा दिया गया और सबने नहीं आवाज़ उठाई। लेकिन जो सौमित्रा विश्वास है वो भी इसका शिकार हो गया था, साथ ही साथ उसके दोस्त इसका शिकार हो गई। उसने तब तक कुछ नहीं बोला, लेकिन जब उसकी दोस्त पर बातें आई, जब उसकी जो फीमेल फ्रेंड थी उसकी फ़ोटो बनाई गई, मॉर्फ की गई, एक न्यूड शरीर के ऊपर लगा दी गई, फिर उसको हर जगह भेज दिया गया, तब उसने उसके खिलाफ आवाज़ उठाई। उसने बोला कि अब मुझे इसका भांडाफोड़ करना है और फिर उसकी जो है लाश मिलती है वो भी इस तरीके से। और इसीलिए जो उसके पेरेंट्स हैं वो बार बार कह रहे थे कि हमारे बेटे का कत्ल किया गया है। और तो और जो हॉस्टल है उसमें एक रूम नंबर पंद्रह है। जब टीएनएन की जो मैं जिस रिपोर्ट की बात करी उसमें इस बात का दावा किया गया है कि जब टीएनएन के रिपोर्टर उस हॉस्टल रूम में पहुंचे तो वहां पर उन्हें जाने नहीं दिया गया, बहुत आनाकानी की गई, लेकिन किसी तरीके से वो उस हॉस्टल में पहुंचे, लेकिन उसका दरवाज़ा बहुत ही टाइट बंद किया गया था, बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी थी। लेकिन कड़ी मशक्क़त के बाद उन वो लोग अंदर पहुँचते हैं, अंदर देखते हैं कि जो बच्चों ने बताया कि वहाँ पर एक ट्राइपॉड है, रिफ्लेक्टर्स हैं, लाइट है, टेबल है, सब कुछ रखा हुआ है। और जिससे एक रिपोर्ट छापी गई और कहा गया कि जो बच्चों ने कहा उनकी बातों में दम लगता है, उस कॉलेज के अंदर और साथ ही साथ जो हॉस्टल बने हुए थे उनके अंदर हो ना हो ऐसी चीज़ें होती हैं। लेकिन अब ऐसे में जब पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर या जो एक डॉक्टर उस वक्त बहुत फेमस हुए थे इसी कॉलेज, इसी आरजी मेडिकल कॉलेज के, जब उन्होंने इस पूरे बात अपनी बात रखी मीडिया में, सौमित्रा विश्वास के बारे में रखा, तब इस बात पर और एक तरीके से कहते हैं ठप्पा लगा या और पुख्ता हुई कि हाँ, जो वो लड़का था उसकी मौत सामान्य नहीं थी, कोई साजिश थी। और कैसे एक रुमाल इसमें भी पेचीदा चीज़ है, जैसे जो डॉक्टर, लेडी डॉक्टर की जो अभी हत्या हुई है सेमिनार में, जिसका रेप किया गया फिर हत्या की गई, उसमें भी एक रुमाल की बात सामने आई थी। ऐसे ही ठीक 2001 का जो केस मैं आपको बता रही हूँ सौमित्रा विश्वास का, उसमें भी रुमाल की एक ऐसी कड़ी थी जो अभी तक अनसुलझी है।
देखिए, ये जो अस्पताल है, ये इस अस्पताल में जो हम केस के बारे में पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि अस्पताल के अंदर चलता क्या है। इतना रहस्यमय या मिस्टीरियस अस्पताल है कि आप सोच सोचिए कि एक लाश को निकाल कर उसके साथ पोर्नोग्राफी बनाई जाती है और उस टाइम पर 2001 की जब हम बात कर रहे हैं, सुपर इम्पोज कर दिया जाता है, मतलब उसकी तस्वीर को हटाकर एडिटिंग कर कर किसी और लड़की की तस्वीर लगा दी जाती है। कितना हीनियस क्राइम होता था और कैसे ये रैकेट काम करता था उसके बारे में बताऊंगा आपको मैं। लेकिन जो जिस लड़की के बारे में जो वनिता आपको समझा रही थी, हमने इसके बारे में पता लगाने की कोशिश की। आपको जान के हैरानी होगी, हम जहां तक हो सकता था हमने कई लोगों से बात करने की कोशिश की, यहाँ तक कि गूगल से लेकर हर तमाम उस वक्त के जितने भी अखबार थे खंगालने की कोशिश की, खबरें नहीं मिल रही थी। एक दो जो अखबार थी, बहुत ही जो लोकल अखबार थे, वहाँ पर खबरें छपी थी। क्या छपी थी हम उसी के हवाले से आपको चीज़ें बता रहे हैं। उसमें यह कहा गया कि देखिए, जो बॉडी थी, जिस तरीके से लेडी डॉक्टर के मुंह में रुमाल ठूसा गया था ताकि उसकी आवाज़ बाहर ना आ पाए, कुछ इसी तरीके से लगभग लगभग तेईस साल पहले उसी अस्पताल के अंदर, उसी अस्पताल के हॉस्टल के अंदर एक लड़के की भी हत्या कर लीजिए, और जो पुलिस के मुताबिक जो उनका तो नापतोला बयान रहता है कि भैया उन्हें तो ये आम मौत है, कपड़ा ठूसा हुआ था मुंह के अंदर। अब जो उसकी बॉडी थी, बॉडी के गले में नायलॉन की रस्सी थी और इतनी छोटी रस्सी थी कि उससे लटका, माफ कीजिएगा, नायलॉन का जो कपड़ा था इतनी छोटी थी कि उससे लटका पाना किसी लाश के लिए भी असंभव था।
कपड़ा था नायलॉन का।
अब लाश कैसे लटकी, और खुद ही जिस तरीके से कहा गया कि पुलिस द्वारा कि उसने तो खुद ही आ, ये अपने आप को मार डाला होगा, तो ये पच नहीं रही थी चीज़ें। इसके बाद जितने भी तमाम जो पोस्टमार्टम करने वाले लोग हैं उनका ये कहना था कि ये जो चीज़ें बताई एक नॉर्मल नायलॉन के कपड़े से अपनी जान लेना मुमकिन नहीं है। ये बात तो समझ में आ गई कि पुलिस पहले ही, जैसे इस केस में हुआ कि पुलिस ने लेडी डॉक्टर को देखती कहा अरे ये तो सामान्य मौत है। याद रखिए डॉक्टर्स की मौत को जब पुलिस इतनी कह रही है कि इतनी आसानी से मौत हो जा रही है, फिर लोग चिल्लाते हैं तो पता लगता है कि ये तो पूरा माजरा ही कुछ और था। हालांकि हमने बहुत जांच पड़ताल करने की कोशिश की, लेकिन अभी भी फॉरेंसिक के पास इसकी जो जो हम जो ताज़ा जो भी रिपोर्ट हमें मिली, विसरा की रिपोर्ट पर अब तक क्या अपडेट है अब तक सामने नहीं है कि इसकी बॉडी में कोई जहरीला पदार्थ मिला है कि नहीं मिला। लेकिन अब ध्यान से सुनिए, मैं अब आगे क्या बताने जा रहा हूं। सुमित्रा की हत्या से हत्या से कुछ दिनों पहले उसके पास एक लड़की आती है, लड़की का नाम है अरुमिता दास। अरुमिता दास आकर कहती है कि मुझे तुमसे बात करनी है, और पुलिस का दावा था कि सुमित्रा और अरुमिता में कुछ अफेयर होगा। हम अफेयर की बातों को साइडलाइन करते हैं क्योंकि हम क्राइम चैनल हैं, हम आपको क्राइम वाली बातें बताएंगे। अरुमिता आके कहती है कि मैंने कुछ रोज़ पहले बर्थडे की फ़ोटोज़ खिंचवाई थी। वो सुमित्रा कहता है कि हाँ तुमने खिंचवाई थी। मेरी बर्थडे की फ़ोटो से मेरी फ़ोटो निकाल कर पोर्नोग्राफी या कहें ब्लू फिल्म बनाई गई है, और जो उस पोर्नोग्राफी में तो खुद हूँ भी नहीं, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि मेरी फ़ोटो वहाँ पर कैसे पहुँच गई। पता लगा कि हॉस्पिटल के अंदर डेड बॉडी का जो जो कंपार्टमेंट होता है या डिपार्टमेंट होता है, वहाँ से डेड बॉडी लेकर आई जाती है और स्पेसिफिक एक रूम में ले जाकर उसके साथ छेड़छाड़ की गई। उसके साथ जो भी एक लाश के साथ जिंदा इंसान तो छोड़िए, यहाँ के जो अस्पताल के जो उस वक्त के डॉक्टर्स थे, जो स्टूडेंट्स थे, उन्होंने उनके उस लाश के साथ दुर्व्यवहार किया। फोटो मॉर्फ करके एक जिंदा लड़की या कहें अरुमिता की तस्वीर लगा दी, ऐसा अरुमिता ने सुमित्रा को कहा था। सुमित्रा इसके तह तक जाना चाहता था, उसने पता लगाया, पता लगा कि अस्पताल के अंदर ही कुछ लड़के और कुछ बड़े अधिकारी या जो एचओडीज़ हैं उसमें शामिल हैं, उनको जाके कन्फ्रंट करता है और कहता है कि मुझे तुम्हारे बारे में हर चीज़ पता लग चुकी है, तुम कैसे किसी लड़की को बदनाम करते हो और उनकी ऑब्जेक्शनेबल जो फोटोग्राफ्स वीडियोस जो वा, तुम वायरल करते हो, सीडीज़ में बेचते हो, ये मैं कतई बर्दाश्त नहीं करूंगा और मेरी दोस्त की तुमने फोटो वायरल करने की कोशिश की है। सुमित्रा ने ये चीज़ें कही थी। उसके बाद मैं आपको बता दूं कहाँ रहता है, बैरकपुर में, जो कोलकाता से बगल में छोटा सा एक सिटी है उसे बैरकपुर कहते हैं। अपने बैरकपुर वाले घर से जब वो अस्पताल में काम करने के लिए गया तो उसने कहा कि माँ मैं जल्दी खाने के लिए वापस आ जाऊंगा, मैं जल्दी आता हूँ। उसके बाद वो हॉस्टल में उसकी लाश मिलती है।
अब ये कैसे ना माना जाए कि इस पूरे कांड में और जिस कदर जब टीएनएन की जो टीम जाती है और देखती है कि अंदर तो दरवाज़ा नहीं खुलता, ट्राइपॉड रखे हैं, कैमरा रखा हुआ है और बाकायदा जैसे एक फिल्म की शूटिंग होती है, ये अस्पताल, इस अस्पताल के डॉक्टर उस वक्त एक लाश के साथ ब्लू फिल्म बनाते हैं। अब कहीं ना कहीं ये चीज़ें हम आपको क्यों बता रहे हैं, जो संजय रॉय जो मेन अपराधी है इस अस्पताल में, जो फ्रीली घूमता है यहाँ से वहां, उसके फोन में 2001 की बात थी, 2024 में उसके फोन में हार्ड हिटिंग पोर्नोग्राफी मटेरियल मिला है। मतलब ऐसी ब्लू फिल्म जिसको, जिसमें किसी को यातनाएं देकर आपको संतुष्टि मिलती हो, इस टाइप के पोर्नोग्राफी मटेरियल उसके फोन में मिले हैं, वो भी एक नहीं कई। मतलब उसकी मानसिक प्रवृत्ति सोचिए कि उसकी मा-, दिमाग में किस तरीके का घिनौनापन चल रहा होगा जब वो इस तरीके का क्रूर कृत्य कर रहा था। खैर, हम आपको पूरी कहानी पहले बता चुके हैं। हमारा मकसद यही था कि आपको ये बता सके कि इस अस्पताल के अंदर ये पहली दफ़ा नहीं था, इसके पहले भी कई ऐसे केसेस हैं जो फाइलें दबा कर रखी गई हैं। अब जब से ये पूरा मामला CBI के हाथ में आया हुआ है, तब से हर किसी को दिक्कत होना शुरू हो गया है। अब उसके लिए जो कोलकाता पुलिस के कमिश्नर हैं वो कैमरे के सामने आते हैं और जमकर बरसते हैं। पहले कहते हैं कि हमने बहुत बढ़िया काम किया है, मतलब अच्छा काम किया, CBI के, CBI की मदद ही हो जाएगी। लेकिन जिस तरीके से वो कहते हैं कि CBI अपना जांच करेगी, वो सुन लीजिए, और किस तरीके से कोलकाता पुलिस कमिश्नर गुस्सा निकाल रहे हैं CBI पर, ये आपके लिए देखना बेहद जरूरी है।
What has Calcutta police not done? In this case, they have done everything. And I do it, I am saying it under every, everything under my command. Every, my men have worked day and night to detect this case, to collect evidences. They have collected the best of evidences. The main accused has been arrested. Team is concerned that we have done what is right. Now the case has already been gone. We have not said anything about it. That CBI is investigating this. They will do it a fair deal. We have sent a media post. We will do all kind of support. We'll give all support to the CBI. My DCP North Division, who was protecting the boy, he is unconscious. You must know this. And what has happened here is because of the media, the wrong media campaign, which is, which has been malicious media campaign, which is going as far as Calcutta police is concerned.
अब जो कोलकाता पुलिस कमिश्नर है उन्होंने अपना गुस्सा तो निकाल दिया, CBI अपना जांच भी करेगी। CBI ये पुख्ता जरूर करेगी कि क्या इसमें संजय रॉय के अलावा कोई और भी शामिल है, क्योंकि अब तक कहा जा रहा है कि किसी एक अपराधी द्वारा इस कृत्य को नहीं किया जा सकता, और जिस तरीके से क्रूरता दिखा गई है उसमें संजय रॉय कतई अकेले नहीं हो सकता है। लेकिन आ, हमारी जो क्राइम तक की खास रिक्वेस्ट है CBI की टीम से, जितने भी अफसर अगर इस, आ, इस वीडियो को देख रहे होंगे, उनसे दरख्वास्त है कि 2001 का भी कुछ ऐसा ही मामला था, उसमें भी पोर्नोग्राफी और पोर्नो रिंग के जो रैकेट था, सेक्स रैकेट था, उस अस्पताल के अंदर चला करता था। अगर छोटा सा भी, छोटे से छोटा लिंक भी अगर इस केस से कहीं जुड़ता हुआ पाया गया, क्योंकि उसमें दावा किया गया था उस टीम द्वारा जो जर्नलिस्ट उस वक्त गए थे कि कमरे के अंदर लड़कियों को बुलाया जाता है, लड़कियां नहीं मिल पाती तो लाशों को लेके आया जाता है। ये अपने आप में रोंगटे खड़े करने वाला, रूह कपाने वाली चीज़ें हैं और इसके तह तक जाना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि एक महिला, एक पहले कुछ साल पहले एक लड़की की मौत, अब इन सालों के बीच में कब तक, अब तक बहुत सारी ऐसी लाशें आई होंगी कि इन सालों में पता लगा होगा कि आपको कई ऐसी बातें होंगी जो बाहर नहीं आई होंगी। तो CBI को चाहिए कि कम से कम पुरानी से लेकर अब तक हर एक चीज़ के बारे में बारीकी से बारीक इन्वेस्टिगेट करे और पता लगाने की कोशिश करे कि इस अस्पताल की दीवार के पीछे ऐसा कौन सा रैकेट और ऐसा कौन सा मास्टरमाइंड वाला गेम चल रहा है जो बाहर आने को बिल्कुल तैयार ही नहीं है। इस केस पे जो भी।